नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल firstinvestment पे। मैं हूं आपका मेंटोर shivansh bhasin. आज की मार्केट निफ्टी, बैंक निफ्टी, सेंसेक्स या फिर हम एशियन मार्केट्स की बात करें, global sell off हमें देखने को मिला। बहुत ज़्यादा ही सेल ऑफ हमें देखने को मिला। पोस्ट कोरोना से पहले जब हम लोगों ने देखा था कि मार्केट पे ये सेल ऑफ आया था फ्रॉम मार्च में, और एग्जैक्ट सेम सेल ऑफ हमने आज के दिन भी देखने को मिला। ऑलमोस्ट 4.5% के आसपास तक का हम लोगों ने बैंक निफ्टी में सेल ऑफ देखा है, 3% तक का हम लोगों ने निफ्टी के अंदर सेल ऑफ देखा है। ऑलमोस्ट सेंसेक्स 2000 पॉइंट्स तक Crash कर चुकी है। तो क्या Reason है, किस तरीके से हमें काम करना चाहिए, क्या फैक्टर्स है, क्या लॉजिक है कि मार्केट ये गिर रही है, क्यों मार्केट गिरी है, इसके बारे में बात करेंगे। क्या आगे इन फ्यूचर मार्केट यहाँ से गिर सकती है कि मार्केट रिकवर कर सकती है, इसके बारे में भी बात करने वाले हैं। ये वीडियो बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाली है आप लोगों के लिए। अगर आप लोगों को मैक्रो इकोनॉमिक्स या मैक्रो फैक्टर्स या माइक्रो फैक्टर्स के ऊपर अगर आप लोगों को इंटरेस्ट है तो आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आने वाली है और बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। मैं कुछ ऐसे फैक्ट्स आप लोगों के सामने शेयर करने वाला हूं जिसके बेसिस पे मुझे लगता है कि यहाँ से मार्केट और गिर सकती है। यस, सो चार दिन पहले मैंने एक वीडियो डाली थी, अगर आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको दिख जाएगा कि march 2021 crash, ये मैंने चार दिन पहले डाल दी थी और मैंने आप लोगों को बोला था कोई भी मार्केट पे अपसाइड आई और हम लोगों को हल्का सा भी शक हुआ कि मार्केट यहाँ से फॉल कर रही है, you have to go for a short, वहां पर आपको शॉर्ट पे जाना है। तो you can check this video, मैंने यहाँ पर भी डिटेल्ड एनालिसिस बताई थी आप लोगों को, क्या लॉजिक था, क्या Reason था। Don't worry, अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो में मैं एक्स्ट्रा चीजें आप लोगों के सामने लेकर आने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले पॉइंट की जो मैं बात करता हूं वो है global sell off. Global sell off की बात करें तो मैं अगर आप लोगों को बताऊं कि अपने हाई से एशियन मार्केट्स कितनी ज्यादा फॉल कर चुकी है तो आप लोग शॉक्ड हो जाएंगे। सो, अपने हाई से अगर मैं डाउ जोन्स की बात करूं तो करंटली डाउ जोन्स ट्रेड कर रहा है 31,300 पे और ऑलमोस्ट 3% का फॉल कर चुका है अपने हाई से। नैस्डैक की बात करूं तो वो करंटली चल रहा है 12,800 रुपीस पे और ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 8% अपने हाई से गिर चुका है। निकाई की बात करूं, अगर निकाई की हम बात करते हैं तो वो 28,900 के आसपास ट्रेड कर रहा है, एक अपने 29,000 के लेवल को ब्रेक कर चुका है और ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट साढ़े पाँच परसेंट तक का अपने हाई से फॉल कर चुका है। सबसे इंपॉर्टेंट हैंग सेंग की अगर मैं बात करूं तो वो भी 29,000 के नीचे जाके क्लोजिंग दे चुका है और ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हम देख रहे हैं कि साढ़े सात परसेंट का फॉल हमें देखने को मिल रहा है। अब अगर हम अपनी कंट्री की बात करते हैं, अगर हम इंडिया की बात करते हैं और निफ्टी, बैंक निफ्टी और सेंसेक्स की बात करें तो सेंसेक्स भी 50,000 के नीचे जाके क्लोज कर चुका है और ऑलमोस्ट अपने हाई से साढ़े छः परसेंट की गिरावट कर चुका है। बैंक निफ्टी और निफ्टी की बात करें तो वो भी छः परसेंट से ज़्यादा की गिरावट अपने हाई से कर चुके हैं। तो एक global sell off है मार्केट के अंदर। अब इसके पीछे के Reason क्या है, क्यों global sell off है, उसके बारे में भी बात करेंगे।
कोई बात नहीं। सेकंड पॉइंट की अगर हम बात करें तो सेकंड पॉइंट जो सबसे इंपॉर्टेंट है that is the commodity price is are rising. Commodities के प्राइस बहुत ज़्यादा राइज कर रहे हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि कॉपर के प्राइस राइज कर रहे हैं, क्रूड ऑयल का प्राइसेस राइज कर रहे हैं, स्टील के हम देख रहे हैं, सीमेंट का हम लोग देख रहे हैं कि प्राइसेस बहुत तेजी से राइज कर रहे हैं। अगर मैं आप लोगों को निफ्टी का वेटेज बताऊं, अगर निफ्टी 50 का फ्री फ्लोट की वेटेज अगर मैं आपको बताऊं तो ऑलमोस्ट 47 परसेंट, 47% हम लोग देख रहे हैं कि जो भी निफ्टी का वेटेज है उसमें से ज़्यादातर जो कमोडिटीज़ यूज़ होती है, मतलब अ, अगर हम लोग कुछ मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो उसमें जो कमोडिटीज़ यूज़ होती हैं सबके प्राइसेस इस तरीके से राइज करे हुए हैं, चाहे कॉपर हो, चाहे निकल हो, चाहे एल्यूमिनियम हो, चाहे क्रूड ऑयल हो, कोई भी हम लोग कमोडिटीज़ देखें वो एग्जैक्ट अपने सारे हाई पे ट्रेड कर रहे हैं एंड उसकी वजह से निफ्टी 50 के इंडेक्स को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। यस गाइस, आप देखते हैं जितने भी स्टॉक्स उसके अंदर है तो ऑलमोस्ट 47% तक इंपैक्ट कर सकती हैं उन कंपनीज को ये कमोडिटीज की प्राइस जो राइज कर रहे हैं। अगर सबसे इंपॉर्टेंट जो अभी तक का चल रहा है वो चल रहा है क्रूड ऑयल का प्राइस, तो अभी राइट now वो 63 डॉलर पर बैरल पे ट्रेड कर रहा है। यस गाइस, और हर दिन जब ये 10 बैरल डॉलर बढ़ता है, अगर मैं आप लोगों को एक फैक्ट बताऊं, जब भी 10 बैरल बढ़ता है डॉलर क्रूड ऑयल, तो हम लोग देखते हैं कि हमारा जो करंट अकाउंट डेफिसिट है, जो हमारा FISCAL DEFICIT है, वो ऑलमोस्ट 10 टू 12 बिलियन डॉलर्स तक बढ़ जाता है। तो वो हमारी मार्केट के लिए, हमारी कंट्री के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। जिस हम लोगों को मतलब इतना ज्यादा नुकसान हो रहा है एवरी 10 डॉलर पर बैरल का। अगर मैं आप लोगों को बताऊं अप्रैल 2020 के अंदर वो 19 डॉलर पर बैरल पे ट्रेड कर रहा था क्रूड ऑयल का प्राइस। कब कितने पे ट्रेड कर रहा था? 19 रुपीस, सॉरी 19 डॉलर पर बैरल पे। कब? अप्रैल 2020। अभी कितने पे ट्रेड कर रहा है? एक साल भी नहीं हुआ है, 63 डॉलर पर बैरल। और मैंने आपको बताया एवरी 10 डॉलर पर बैरल पे हमारी कंट्री को बारह, 10 से 12 बिलियन डॉलर का नुकसान होता है। तो आप देख सकते हैं कि अभी तक हम लोग कितने नुकसान को झेलते हुए आ रहे हैं। ये तो थी कमोडिटीज के प्राइसेस जो कि इंक्रीज कर रहे हैं, जो कि हमारा था सेकंड पॉइंट। ये कम होना पड़ेगा, जो कि मुझे लगता है कि ऑलमोस्ट 70 डॉलर पर बैरल तक भी जा सकता है। एंड जिस तरीके से हम लोग देख रहे हैं कि स्टील के प्राइसेस इंक्रीज कर रहे हैं, सीमेंट के प्राइसेस इंक्रीज कर रहे हैं, कॉपर इंक्रीज कर रहा है एशियन मार्केट्स में, ग्लोबल मार्केट में कॉपर बहुत तेजी से इंक्रीज कर रहा है, वो हमारे मार्केट को सबसे ज्यादा इंपैक्ट कर सकता है। आप लोगों को पता है कि क्रूड ऑयल हमारे यहाँ पर इंपोर्ट होता है, ना कि हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं। सबसे ज्यादा वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है। एक तो सिनेरियो आया, देखिए सब मैच करते हुए अगर मैं चलूंगा आपका कंसेप्ट क्लियर होने वाला है। क्रूड ऑयल का प्राइसेस इंक्रीज कर रहे हैं, हम लोग क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं। चलिए अगर हम लोग इंपोर्ट करते हैं तो अगर हम ये मान के चले कि हमारा जो इंडियन रुपी है अगर वो एप्रिशिएट कर रहा है तो, तो कोई चिंता की बात नहीं है, वो थोड़ा सा कम कर देगा। मतलब अगर हमारा 72, अगर हमारा फॉर एग्जांपल अभी करंट चल रहा हो सेवेंटी टू रुपीज़ और हम देखते हैं कि वो अप्रिशिएट करते करते सेवेंटी रुपीज़ पे आ चुका है, क्रूड ऑयल का प्राइस इंक्रीज कर रहा है, तो वो कहीं ना कहीं मिनिमाइज कर देता है हमारे लॉस को। बट अगर हम देखते हैं कि हमारा रुपी भी डेप्रिशिएट कर रहा है, सेवेंटी टू से सेवेंटी फोर पहुंच रहा है, प्लस क्रूड ऑयल के प्राइसेस भी इंक्रीज कर रहे हैं, वहां पर जो हमारा इंपोर्ट है वो सबसे ज्यादा हो जाएगा और वहां पर हमारी कंट्री को सबसे ज्यादा नुकसान होने के चांसेस है। तो इसी के साथ मैं रेस करता हूं अपना थर्ड पॉइंट जो कि है इंडियन रूपी। इंडियन रूपी अगर आप देखेंगे विद इन टू डेज के अंदर अंदर सेवेंटी टू रुपीज से सेवेंटी फोर रुपीज तक जा चुका है, डिप्रिशिएट कर चुका है दो रुपए। सो यहां पर हम लोग देख रहे हैं ये जो हैवी सेल ऑफ हमें देखने को मिल रहा है मार्केट का, आपको रीजन समझ में आ रहा है। जब मार्केट को गिरना है, जब मार्केट को गिरना ही है तो कोई भी चीज आप कोई भी न्यूज खोल के देख लो, सारी आपको नेगेटिव ही दिखेंगी। अगर मार्केट को बढ़ना है तो कोई भी नेगेटिव न्यूज को वो लोग पॉजिटिव बना के भी दिखा देंगे। बट अभी आप देख रहे हो global sell off आ रहा है, कमोडिटीज के प्राइस इंक्रीज कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज है जिसपे ये कंपोनेंट्स यूज होते हैं, जिसपे जो ये कमोडिटीज का काम होता है, यूज होता है, उसकी वजह से उनकी जो कॉस्टिंग है वो इंक्रीज कर रही है, उनके प्रोडक्ट्स मेकिंग की कॉस्टिंग इंक्रीज कर रही है, वो इंक्रीज कर रही है। एक्चुअल में आखिरी में जाके एक इन्फ्लेशन आ सकता है। ये पॉइंट्स आप समझिए। थर्ड पॉइंट क्या बताया, रुपी डिप्रिशिएट कर रहा है, डॉलर इंडेक्स इंक्रीज कर रहा है। डॉलर इंडेक्स और इंक्रीज करता है, रुपी डिप्रिशिएट करता है, ये एक इनवर्स रिलेशन होता है। जब भी डॉलर इंडेक्स इंक्रीज करता है तो हम लोग देखते हैं कि यहां पर रुपी डिप्रिशिएट करता है। तो इस वजह से आप लोग देखते हैं कि मार्केट पे एक हैवी सेल ऑफ हमें देखने को मिल रहा है। अभी इसके अलावा अगर मैं आप लोगों को बताऊं, मैंने पूरे नोट्स बना रखे हैं, अगर मैं आप लोगों के सामने नोट्स को शेयर करता हूं, यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरे के पूरे नोट्स बने हुए हैं। एंड अगर मैं आप लोगों को बताऊं, तो हम फोर्थ पॉइंट की बात करते हैं, that is the bond yields. Bond yields के बारे में अगर मैं आप लोगों को थोड़ा बताना चाहूँ, जो ये global sell off आ रहा है ये बॉन्ड यील्ड्स की वजह से आ रहा है। अगर आप न्यूज़ पे देखेंगे, अगर आप टाइप करेंगे reason of global sell off, आपके सबसे ऊपर पॉइंट पे आएगा rising of bond yields. Rising of bond yields, actual में बॉन्ड यील्ड्स है क्या, इसके बारे में बात करते हैं। आप समझ लीजिए कि ये एक बॉन्ड है, ठीक है, ये समझ लीजिए ये एक बॉन्ड है, मेरे पास ये बॉन्ड की कॉपी है, ठीक है। अब मैं गवर्नमेंट टू मेरे को ना बॉन्ड मार्केट पे सेल करना है, ठीक है। मैंने बोल दिया कि ये एक बॉन्ड है, ठीक है, दिस इज द बॉन्ड. ये बॉन्ड मैं आप लोगों को सेल करना चाहता हूं। ये बॉन्ड का जो प्राइस है, आपको परचेस, जिस परचेस प्राइस पे आप कर सकते हो, वो फॉर एग्जांपल आप मान के चल लो हंड्रेड रुपीस है। आपको ये हंड्रेड रुपीस पे मैं ये दे दूंगा, ठीक है, आपको बॉन्ड दे दूंगा। अब हर हंड्रेड रुपीज पे ये टेन ईयर का बॉन्ड यील्ड है। पूरी बात ध्यान से समझेगा, यहां पर ही आपके कंसेप्ट्स को मैं क्लियर करूंगा कि इन फ्यूचर आपको और वीडियोस देखने की जरूरत ना पड़े, आप अपनी एनालिसिस खुद कर पाए, ठीक है। ये बॉन्ड गवर्नमेंट हमें बोलती है दस साल का बॉन्ड है, ये मैं आप लोगों को दे रहा हूं, और इस पे कूपन होंगे, आपके पास दस कूपन होंगे, ठीक है। एक कूपन ये रहा, एक कूपन ये है, एक कूपन ये है। आपको क्या करना है, आप एक कूपन ऐसे फाड़िएगा, आप फाड़ के आप हमें दीजिएगा। ये कूपन के बदले आप हमें कूपन देंगे, हम आपको इसके बदले बीस रुपए देंगे। क्या मतलब हुआ कि मतलब ये कहना चाह रहा है, सॉरी, अगर मैं ये हंड्रेड रुपीज का आपको ना बेचूं, मैं थाउजेंड रुपीज का बेचूं, ठीक है। अगर ये मैं आपको हजार रुपए का बेच रहा हूं और मैं आपसे कह रहा हूं मैं हर साल आपको बीस रुपए दूंगा दस साल तक, और उसके बाद मैं आपको आपके हजार रुपए भी वापस कर दूंगा, तो क्या आप ये करना चाहेंगे? क्या परसेंट बना, क्या रिटर्न दे रहा है वो आपको? दो परसेंट का रिटर्न दे रहा है, दो परसेंट का दे रहा है मतलब बीस रुपए दे रहा है, ठीक है। दो परसेंट का रिटर्न मतलब बीस रुपए दे रहा है हर साल। तो क्या आप लोग लेना चाहेंगे? इन्फ्लेशन रेट पता है आप लोगों को कितना चल रहा है? फोर परसेंट चल रहा है। और अभी इन्फ्लेशन रेट का वो आया है कि जिसपे हम लोग मान के चल रहे हैं कि टू परसेंट से सिक्स परसेंट तक within five years inflation rate रह सकता है। तो क्या अब आप मुझे बताइए, जब ये दो परसेंट आपको दे रहा है, इन्फ्लेशन रेट चार परसेंट है, क्या इन दी एंड आपका सालाना नुकसान हो रहा है कि नहीं हो रहा? दो परसेंट तो आप ले रहे हो बट चार परसेंट आप दे रहे हो, तो माइनस दो परसेंट का नुकसान है। जब माइनस दो परसेंट का नुकसान आपको हो रहा है तो क्या आप ये खरीदना पसंद करोगे? क्या आप इसको हजार रुपए में खरीदना पसंद करोगे जो आपको बीस रुपए दे रहा हो? नहीं पसंद करोगे ना। अलग बात है ये रिस्क फ्री है। शेयर मार्केट में सबसे ज्यादा रिस्क होता है, बॉन्ड्स में रिस्क नहीं होता बिकॉज ये गवर्नमेंट से ऑथोराइज्ड होती है, ठीक है। तो ये रिस्क फ्री है, पर तब भी मैं दो परसेंट लॉस कर रहा हूं ईयर टू ईयर। मैं क्यों यहां पर लूंगा? जब यहां पर आप इस बॉन्ड को परचेस करना नहीं चाहोगे, इवेंचुअली क्या होती है, गवर्नमेंट बॉन्ड के प्राइसेस को डिक्रीज कर देती है। वो क्या बोलती है, भाई हजार रुपए में नहीं ले रहे हो, कोई नहीं ले रहा, कोई खरीदने वाला नहीं है मार्केट में, मैं क्या करता हूं, मैं इसको हजार से पांच सौ कर देता हूं। जब मैं इसको हजार से पांच सौ कर दूंगा तो क्या बॉन्ड का प्राइस डिक्रीज हो गया? बट जो रिटर्न है वो तो बीस रुपए ही है। जो ये कूपन मैं आपको दिखा रहा हूं, ये कूपन तो बीस रुपए का ही है, मिलेंगे तो पांच सौ में बीस रुपए ही। तो अब आपको चार परसेंट मिल रहा है, पहले आपको दो परसेंट मिल रहा था। जब सप्लाई कम, सॉरी, जब डिमांड कम हो गई इसकी, जब बॉन्ड की डिमांड कम हो गई, तो हम लोगों ने क्या देखा कि उसके जो यील्ड है, यील्ड को हम लोग कहते हैं इंटरेस्ट, जो कि बीस रुपए दे रहा है, इसको समझेगा, तो उसका जो यील्ड होता है, बॉन्ड यील्ड होता है, वो इंक्रीज करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। तो अब क्या हुआ, अब हमें चार परसेंट मिल रहा है, मतलब हम, हम इन्फ्लेशन को तो बीट कर पा रहे हैं, इन्फ्लेशन तक पहुंच पा रहे हैं।
ठीक है, अब आप एक बात बताइए, क्या मैं मार्केट में, स्टॉक मार्केट में पैसा लगाना सेफेस्ट समझूंगा जहां पर मुझे नेगेटिव रिटर्न भी मिल सकता है, कि मैं सेफेस्ट जगह जाऊंगा जहां पर मेरा इन्फ्लेशन तो बीट हो रहा है, मेरे को एक्स्ट्रा पैसा देने की जरूरत नहीं पड़ेगी? Please let me know, comment section के अंदर ये चीज जरूर बताइएगा। आप लोगों की नॉलेज के ऊपर मैं ये बात वीडियो बना रहा हूं जिसपे आप लोगों को इन दी एंड सारा काम मिल पाए। तो जब इन्होंने फाइव हंड्रेड थाउजेंड रुपीज से फाइव हंड्रेड कर दिया तो क्या हम लोग ये खरीदना पसंद करेंगे? डेफिनेटली खरीदना पसंद करेंगे। अब एक चीज और, आप लोगों को मैंने पिछली वीडियो में भी कहा था कि यूएस की गवर्नमेंट स्टिमुलस लेकर आ रही है, हमारी गवर्नमेंट भी स्टिमुलस लेकर आई थी, 1.9 ट्रिलियन डॉलर का स्टिमुलस लेकर आ रही है यूएस की गवर्नमेंट। कैसे लेकर आएगी? इतना मनी कैसे रेस करेगी वो? प्रिंट तो कर ही रही है, उसके अलावा कैसे रेस करेगी? उसके अलावा वो एक चीज और करेगी, वो क्या है? वो ये करेगी कि ये बॉन्ड्स को दोबारा मार्केट में बेचना स्टार्ट करेगी, बोलेगी कि ये बॉन्ड खरीदो, हमें पैसा दो कि हम इसे मार्केट में लगा पाए। यही स्टिमुलस ऐसे लेकर आएगी ये, ठीक है। तो जब ये आपको और बेचेगी, अभी आप बताइए फॉर एग्जांपल अभी सिर्फ 100 बॉन्ड है मार्केट के अंदर, जब वो और स्टिमुलस लेकर आने के चक्कर में मार्केट के अंदर बॉन्ड डालेगी तो सप्लाई इंक्रीज करेगी। जब सप्लाई बॉन्ड की इंक्रीज करेगी पर डिमांड नहीं है, कोई खरीदने वाला नहीं है, क्या इसका प्राइस और गिरेगा? जब इसका प्राइस गिरेगा तो क्या यील्ड बढ़ेगी? ऑफ कोर्स बॉन्ड का प्राइस जिस प्राइस पे हम खरीद रहे हैं और जो रिटर्न हमें मिल रहा है वो इन्वर्स होता है। अगर बॉन्ड का प्राइस कम होता है तो हमें रिटर्न या यील्ड ज्यादा मिलती है, अगर रिटर्न या यील्ड कम होता है तो यानी कि बॉन्ड का प्राइस इंक्रीज कर रहा है, ठीक है। तो जब भी बॉन्ड का प्राइस गिरता है, यील्ड का प्राइस बढ़ता है, तो वो एक सेफेस्ट प्लेस मानी जाती है जहां पर इन्वेस्टर्स अपने मनी को इन्वेस्ट कर सके। तो आप लोग अगर देखेंगे कि वो सेफेस्ट जगह है तो क्या वहां पर जो एफ आई आईज है वो इंडियन स्टॉक मार्केट से पैसा निकाल के क्या अपने बॉन्ड यील्ड्स पे नहीं लगाएगी? जब वहां पर उन्हें कम मिल रहा है और एक स्टिमुलस जब आ जाएगा और ये बॉन्ड्स मार्केट पे और आ जाएंगे, जब सप्लाई इंक्रीज हो जाएगी तब और हमें रिटर्न मिलना स्टार्ट हो जाएगा। अगर मैं अभी करंट की बात करूं 10 year bond yields, US 10 year bond yields की, तो वो करंट चल रहा है 1.477 रुपीस पर। अगर आप अभी आप जाके देखेंगे तो आप देख सकते हो ऑलमोस्ट 240% तक राइज कर चुका है विद इन 6 मंथ्स। यस, 5 ईयर बॉन्ड्स की बात करूं तो 5 ईयर बॉन्ड्स का भी इंपॉर्टेंस होता है, बिल्कुल सेम होता है। जैसे ये 10 साल तक आपको हर साल 20-20 रुपए देगा तो वो 5 साल तक आपको हर साल 20-20 रुपए देगा, इस तरीके का होता है। तो 5 ईयर बॉन्ड यील्ड्स की अगर मैं यूएस की बात करूं तो वो भी 0.771% पे ट्रेड कर रहा है, वो भी अपने हाईएस्ट पे है। अब एक बात बताइए, आप लोगों के माइंड में ये बात आ रही होगी कि यार इंडिया का बॉन्ड यील्ड क्या कर रहा है, क्या इंडिया का बॉन्ड यील्ड भी इंक्रीज कर रहा है? यस, इंडिया का बॉन्ड यील्ड भी इंक्रीज कर रहा है। ऑफ कोर्स राइट नाउ जो इंडिया का 10 इयर्स का बॉन्ड यील्ड है वो ट्रेड कर रहा है 6.326 पे।
यार अब आप लोगों के माइंड में एक क्वेश्चन और आ रहा होगा, वो क्वेश्चन क्या आ रहा होगा कि यार जब यूएस का 10 ईयर बॉन्ड चल रहा है 1.5 समथिंग पे और इंडिया का जो बॉन्ड यील्ड चल रहा है 10 ईयर का वो 6 पॉइंट समथिंग पे चल रहा है, तो क्यों एफ आई आईज इंडियन मार्केट पे, मतलब इंडियन के, अ, बॉन्ड्स पे पैसा नहीं लगा रहे, क्यों वो यूएस पे जाके पुल आउट कर लेंगे मनी को? बिकॉज जब भी बात आती है बॉन्ड्स की तो यूएस का बॉन्ड सबसे ज्यादा सेफेस्ट माना जाता है। जो एफ आई आईज हैं वो लोग जब भी मार्केट पे आते हैं, इंडिया में पैसा इन्वेस्ट करने के बारे में सोचते हैं, तो वो तभी सोचते हैं जब मार्केट हमारी लो लेवल पे ट्रेड कर रही होती है, क्योंकि वहां पर वो लोग सबसे ज्यादा परसेंटेज वाइज रिटर्न अर्न कर सकते हैं। तो मार्केट को देखने के लिए वो लोग रिस्क फ्री समझते हैं इंडियन मार्केट, वो भी इक्विटीज, ना कि बॉन्ड्स को, ठीक है। तो बॉन्ड का प्राइस अगर ये 15 भी हो जाता है बॉन्ड यील्ड का इंडिया का, तो भी एफ आई आईज यहां पर मनी इन्वेस्ट नहीं करेंगे। कोई बात नहीं, इंडिया एफ आई आईज इन्वेस्ट ना भी करें, बट इंडिया की मार्केट तो करेगी, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स तो करेंगे, हेज फंड्स तो करेंगे, हेज फंड्स तो सब कुछ करते हैं, ठीक है। हेज फंड्स बॉन्ड यील्ड्स पे पैसा लगाएंगे, 6% का रिटर्न मिल रहा है। इन्फ्लेशन कितना है? इन्फ्लेशन 4% है, 2% ऊपर मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, वो भी सेफेस्ट। अब स्टॉक मार्केट अपने हाई लेवल पे ट्रेड कर रहा है, पीई रेशियो 45 तक पहुंच चुका है, तो क्या मार्केट यहां से गिर नहीं सकती? इतने रिस्क पे क्या हम लोग स्टॉक मार्केट पे पैसा लगाना पसंद करेंगे कि बॉन्ड में जाएंगे जो कि हमें मिनिमम 2% रिस्क फ्री मिल रहा है with inflation, sorry without inflation, without inflation, sorry with inflation, <laughs> मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो चुका हूं, ठीक है। तो आप पॉइंट समझ रहे हैं, रुपी डिप्रिशिएट कर रहा है, 2% दो दिन में भाग चुका है, 72 का 74 हो चुका है गाइज। और अभी भी लग रहा है, मैं अगर आप लोगों को अभी चार्ट्स पे लेकर जाके कंपैरिजन करवाऊंगा, ये सेम चीज मार्च में हुई थी, 71 से 77 तक पहुंच गया था, इंडियन रुपी डिप्रिशिएट कर गया था, और उसमें हम लोगों ने देखा था कि मार्केट पे क्या हुआ था। मैं आप लोगों को चार्ट्स कंपेयर करके दिखाऊंगा, ये इस वीडियो में आपको सब समझ में आ जाएगा, आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। चलिए ये सारी बातें कर ली, अब बात करते हैं इंडिया विक्स की। इंडिया विक्स अभी ट्रेड कर रहा है 28 रुपीस पे। आज के आज वो 22% बढ़ा है इंडिया विक्स। एक बहुत कंसोलिडेशन रेंज का ब्रेकआउट दे चुका है इंडिया विक्स। जब मैं आप लोगों को निफ्टी और इंडिया विक्स को कंपेयर करके दिखाऊंगा कि जब इंडिया विक्स बढ़ता है तो निफ्टी बहुत तेजी से गिरता है, जब इंडिया विक्स गिरता है तो निफ्टी बहुत तेजी से बढ़ता है। ये सारी की सारी चीजें आपको बताई जाएंगी। इंडिया विक्स 25 के ऊपर बहुत रिस्की है, अगर ये बढ़ना स्टार्ट होता है, एक वॉलेटिलिटी इंडेक्स होता है। ये मैंने मार्च 21 के Crash पे मैंने आप लोगों को इंडिया विक्स बहुत अच्छे से समझाया, जाके जरूर चेक करिएगा। बट एक बात समझ लीजिएगा, इंडिया विक्स इंक्रीज करेगी तो मार्केट हमारी गिर सकती है। आज 22% बढ़ी है इंडिया विक्स, तो आप देख सकते हैं मार्केट का सेल ऑफ आप लोगों को पता चल गया था कि कितना भयंकर आया था, एक हॉरर शो था ये आज की मार्केट का। चलिए सारी बातें कर ली, अब बात करते हैं जीडीपी की।
अभी अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो आधे घंटे पहले मैंने देखा कि जीडीपी आया है। क्वार्टर टू क्वार्टर की बात करें तो प्रीवियस क्वार्टर यानी कि क्वार्टर टू पे हम लोगों ने जीडीपी जो देखा था वो था माइनस सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। जो आज और जो अभी करंट जीडीपी आया है वो आया है पॉजिटिव 0.4% पे। तो यानी कि नेगेटिव, दो नेगेटिव क्वार्टर से इस टाइम क्वार्टर पे पॉजिटिव आया है। एक्सपेक्टेशन थी कि 0.7 से ऊपर होगा, मिनिमम एक्सपेक्टेशन थी, मिनिमम जो मैं कह रहा हूं कि 0.7 से ऊपर होगा और 1.5 तक के आसपास होना चाहिए, बट 0.4 था। ये अच्छी बात है कि ये नेगेटिव से पॉजिटिव में आया, बट ये भी है कि एस्टिमेट से कम आया है। मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ की अगर मैं बात करूं तो वो आया है 1.6%, और जो अनुमान लगा रहे थे हम लोग, जो एनालिस्ट अनुमान लगा रहे थे वो था 5% तक का एक मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ हमें देखने को मिल सकता है। तो ये भी एक नेगेटिव है, डेफिनेटली पॉजिटिव में आया मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ, बट ये एक पॉजिटिव नहीं है, ठीक है। तो हम लोगों ने देखा जीडीपी भी इतनी अच्छी नहीं ग्रो करी है, प्लस इन्फ्लेशन के चांसेस इंक्रीज हो रहे हैं गाइस। क्रूड ऑयल पे हम लोग देख रहे हैं जो ओपेक कंट्रीज हैं वो वन मिलियन डॉलर पर बैरल का कट कर रही है on a daily basis. Demand सब डिमांड बहुत ज़्यादा है, सप्लाई नहीं है, प्राइस इंक्रीज कर रहे हैं हर जगह, पैनिक सिचुएशन है। इंडियन मार्केट को सबसे ज़्यादा इंपैक्ट पड़ने वाला है गाइस, इंडियन मार्केट पे सबसे ज़्यादा इंपैक्ट पड़ने वाला है। ये बात आप समझिए कि डिप्रिशिएट हो रहा है इंडियन रुपीस, उसकी वजह से हमें जो बाहर के इंपोर्ट हम जो करते हैं वो और महंगे पड़ने वाले हैं। प्लस जो इंपोर्ट बाहर से जो हम इंपोर्ट करते हैं उनके प्रोडक्ट ही इतना महंगा बिक रहा है, तो क्या करें। हमारी करंट अकाउंट डेफिसिट पे सबसे ज़्यादा इंपैक्ट बढ़ने वाला है गाइस। तो आप लोगों को you have to be cautious, very very you have to be cautious. अब जो लास्ट पॉइंट आता है उसके बारे में अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो बढ़ते हैं TECHNICALS के ऊपर। TECHNICALS के ऊपर बढ़ते हैं और मैं आप लोगों को दिखाता हूं कि TECHNICALS हमें क्या बता रहा था कि यहां पर सेल ऑफ आना चाहिए था कि नहीं आना चाहिए था। प्लस कुछ कंपैरिजन्स भी करते हैं, रुपी और निफ्टी का कंपैरिजन करेंगे हम लोग। क्या करेंगे हम लोग, क्रूड ऑयल और निफ्टी का कंपैरिजन करेंगे, हम लोग इंडिया विक्स और निफ्टी का कंपैरिजन करेंगे कि जब जब ये ये इंक्रीज हुए हैं तो तब तक निफ्टी पे क्या इंपैक्ट बढ़ा है। बॉन्ड डील्स के बारे में भी चेक कर लेना आप लोग गाइस, सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर प्रोवाइडेड हो रही हैं। तो I think कि मैंने थियोरेटिकल वे में आप लोगों को सारा कुछ कवर करवा दिया होगा, बॉन्ड डील्स के बारे में बहुत इजीली समझा दिया होगा। सो राइट now अगर आप लोगों को इन्वेस्ट करना है कहीं पर, बॉन्ड्स पे इन्वेस्ट करिए, जाइए वहां पर आपको सेफेस्ट रिटर्न मिल सकता है। और जो अनुमान लगाया जा रहा है कि विद इन दिस ईयर के अंदर अंदर ये 7% तक भी इंक्रीज कर सकता है, जो कि 6.3 चल रहा है। और अगर आरबीआई और अगर यूएस के फेड्स इंटरेस्ट रेट को बढ़ाते हैं कुछ बेसिस पॉइंट्स तो, तो और ज्यादा इंपैक्ट आने वाला है। ये सारी वीडियोस को हम लोग कंटिन्यू करेंगे जब ये इंपैक्ट आएगा। चलिए TECHNICALS की तरफ बढ़ते हैं एंड चेक करते हैं कि किस तरीके से मार्केट पे आगे फर्दर इंपैक्ट आ सकता है।
सो, सबसे पहले बात करते हैं निफ्टी के बारे में। निफ्टी पे आप लोग देख रहे हैं कि सबसे पहले अगर हम ट्रेंड की बात करते हैं तो the trend is very positive because it's continuously making higher highs and higher lows. So यहां पर जो ट्रेंड है that is the positive trend, ठीक है। दूसरी चीज अगर हम बात करते हैं, आप यहां देख सकते हैं, अगर मैं आप लोगों को दिखाता हूं, देखिए an upside, a fall, again upside. आप देख सकते हैं कि जो प्रीवियस हाई था, जो प्रीवियस स्विंग हाई था उसे ब्रेक करा, यस। उसके बाद जब ये नीचे आया, क्या इसने अपने प्रीवियस स्विंग लो को ब्रेक करा? नहीं करा। अगेन एक अच्छी अप मूव आई है और इसने प्रीवियस हाई को ब्रेक करा है। उसके बाद अभी कंटिन्यूसली नीचे आ रहा है और अभी तक इसने अपने प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं करा है। आप यहां देख सकते हैं कि अभी तक प्रीवियस लो को इसने ब्रेक नहीं करा है। तो ये जब तक प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं करेगा ट्रेंड चेंज नहीं होगा, ठीक है। बट अब जब ट्रेंड पॉजिटिव है तो हम लोग सेल साइड की तरफ क्यों बात कर रहे हैं? ये जो भी मैंने आपको फैक्टर्स बताए ये एक इंडिकेशन दे रहा है कि यहां पर ट्रेंड रिवर्सल आ सकता है, यहां पे ट्रेंड रिवर्सल आ सकता है। तो प्लीज बी कॉशियस, ये आपको बताने का रीजन है। आप पॉइंट को समझ रहे हो, ठीक है। निफ्टी का मैं आप लोगों को वीकली चार्ट ओपन करके दिखाता हूं, ठीक है। यहां पर एक बियरिश पैटर्न डेवलप हुआ है। वो बियरिश पैटर्न का नाम होता है, एक हार्मोनिक पैटर्न होता है। हार्मोनिक पैटर्न पे हम लोग बात करते हैं बटरफ्लाई पैटर्न। यस, एक बटरफ्लाई पैटर्न होता है, एक बियरिश बटरफ्लाई पैटर्न इसके अंदर बना है, जहां से हम लोग एक सेल ऑफ एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बताऊंगा कितना सेल ऑफ आ सकता है, पहले पैटर्न को ड्रॉ करते हैं। तो आप देख सकते हैं इस पॉइंट, ये एक लेवल था जहां से हम लोगों ने एक ब्रेकआउट देखा था, प्रीवियस हाई का ब्रेकआउट। ये प्रीवियस हाई था, इसका ब्रेकआउट हम लोगों ने देखा था। तो चलिए let's draw a bearish butterfly. See, ये मैंने एक बियरिश बटरफ्लाई को ड्रॉ कर दिया है, आप यहां देख सकते हैं। अगर मैं इसे थोड़ा सा डार्क करता हूं तो आप लोगों को शायद और इजीली दिख जाए। यस, अब आप लोगों को एक बियरिश बटरफ्लाई पैटर्न दिख रहा है। बियरिश बटरफ्लाई पैटर्न का जो डी पॉइंट होता है, डी पॉइंट होना चाहिए 1.618% का रिट्रेसमेंट लेवल एक्सटेंशन, और आप देख सकते हैं कितना है 1.616, मतलब क्लोजर टू 1.618। एग्जैक्ट वहां से हम लोगों ने आपको बताया था कि एक सेल ऑफ आ सकता है, एग्जैक्ट उधर ही से ही हम लोग एक सेल ऑफ को एक्सपेक्ट कर रहे हैं। अगर मैं टारगेट्स की बात करता हूं, the target should be C point से लेके मैं डी पॉइंट तक एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट को ड्रॉ करूंगा।
जब मैं सी से लेके डी तक एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट को ड्रॉ करूंगा तो जो मेरा पहला टारगेट आ रहा है दैट इज दिस लेवल, मेरा सेकंड टारगेट जो आ रहा है that is this level, and my third target आपको ऑलरेडी पता है। तो लेट्स रिमूव दिस। अब यहां पर हम लोग चेक करते हैं हमारा टारगेट क्या है। The first target according to Fibonacci retracement, according to bearish butterfly pattern, the target should be 13,900. 13,900 तक का एक सेल ऑफ आ सकता है और तभी भी अपने ये प्रीवियस हाई को, प्रीवियस लो को इसने ब्रेक नहीं करा होगा, तो हो सकता है कि यहां पर आए and it gave a bounce again. अगर ये इसको ब्रेक करता है और अपने प्रीवियस लो को ब्रेक करता है then our next target should be 12,900 जो कि 1000 पॉइंट नीचे है। उसके बाद 12,400 तक का भी एक फॉल हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ये टारगेट्स मैंने आपको बता दिए हैं गाइस। तो आवर फर्स्ट टारगेट इज जो कि 600 पॉइंट यहां से नीचे है, that is for 13,900 rupees. Are you getting my point? ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है according to technical analysis, according to patterns, according to harmonic patterns I am seeing कि एक अच्छा सेल ऑफ आ सकता है। चलिए अगर मैं एक और फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करता हूं तो यहां पर मैं देख रहा हूं कि ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट इस रेंज तक एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है, जो कि हम लोगों ने वीकली चार्ट्स पे जब एक बियरिश बटरफ्लाई को स्टडी करा और उसके बाद जब हम लोगों ने बॉटम से टॉप तक एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करा तो हमें पता चला इस रेंज के अंदर अंदर एक सेल ऑफ आ सकता है। अगर इस रेंज के अंदर सेल ऑफ आके बाउंस करता है तो एक बहुत बढ़िया तरीका है बाय करने का। If you want to buy, अगर आप बाय करना चाहते हैं लोअर लेवल्स पे तो ये एक लेवल है, एक रेंज है जहां पर आप बाय इनिशिएट कर सकते हैं। Why I am saying this, मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि यहां पर भी एक हार्मोनिक पैटर्न बन सकता है। सी दिस, अगर मेरे स्टूडेंट्स ये वॉच कर रहे हैं तो दे नो कि ये कौन सा पैटर्न है। सी, ये एक पैटर्न बन सकता है the Gartley and bat pattern, और ये एक बुलिश पैटर्न होता है। अगर डी जो होता है, सी डी अगर डाउनवर्ड होता है तो यानी कि यहां से एक रिवर्सल आ सकता है, या अगर सी डी एक अपराइजिंग में होता है तो वहां से एक रिवर्सल आ सकता है फॉर अ डाउन ट्रेंड। तो लेट्स वॉच, अगर ये इस लेवल को ब्रेक करता है दैट इज 14,500 को अगर ब्रेक करता है इंडिया, uh, निफ्टी का index, so we can expect this particular to go below 14,300। Yes, so ये पूरे आप लोगों को सपोर्ट लेवल प्रोवाइडेड है, इन सपोर्ट लेवल्स के बेसिस पे आप लोग यहाँ पर ट्रेड अपने इनिशिएट कर सकते हैं।
ठीक है, सारा पॉइंट्स मैंने क्लेरिफाई कर दिया आप लोगों को निफ्टी के ऊपर। चलिए अब कंपेयर करते हैं, कंपेयर करते हैं सबसे पहले हम लोग रुपी से। ठीक है, रुपी जब मार्च में 71 से 77 गया था तो हमारी इंडेक्स का क्या हाल हुआ था। चलिए, तो जैसा कि आप यहां देख सकते हैं कि मैंने सबसे ऊपर को सबसे ऊपर निफ्टी रखा है एंड uh, मैंने नीचे रखा हुआ है USDINR Indian rupees. अगर आप सिर्फ इंडियन रुपीस को अभी चेक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 72 रुपीस से ये 74 रुपीस तक पहुंच चुका है। एक शार्प हम लोगों ने डिप्रिसिएशन देखा है निफ्टी सॉरी यूएस डॉलर और आईएनआर के बीच में, तो हम लोगों को लगता है कि यहां से मार्केट करेक्ट कर सकती है। अब क्या पहले हमें ये बोलने से पहले, ये सारी चीजें से बोलने पहले हम लोगों को बैक टेस्टिंग करनी पड़ती है। गाइस, एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट होता है मार्केट पे स्टेबल रहने के लिए is to do a back testing. Back testing का मतलब क्या हुआ कि प्रीवियसली भी हम देखेंगे क्या प्रीवियसली जब यूएसडी आईएनआर बढ़ा था 71 72 रुपीस से, तो क्या मार्क निफ्टी पे फर्क पड़ा था? क्या निफ्टी ऊपर गई थी या निफ्टी नीचे गई थी? अगर निफ्टी नीचे गई थी तो यानी कि अभी ऊपर बढ़ रहा है तो तब भी निफ्टी नीचे जा सकती है। ठीक है, इसे कहते हैं बैक टेस्टिंग। तो चलिए बढ़ते हैं एंड चेक करते हैं कि किस तरीके से जब ये 71 से 77 पहुंचा था तो हम लोगों ने देखा था कि मार्केट पे क्या इंपैक्ट हुआ था। तो चलिए मैं थोड़ा इसे पीछे ले जाता हूं। यस, तो यहां पर आप क्लियरली देख पा रहे हैं ये वाला जो पॉइंट है दैट इज दिस पॉइंट. मैं थोड़ा सा जूम कर दूं आप लोगों के लिए जो आपको क्लियर हो जाए। सी एग्जैक्ट इस पॉइंट से यानी कि 71.50 पैसा से जब हम लोगों ने देखा ये इंक्रीज करा ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कहां पर 77 तक। जब 71 से 77 तक गया तो आप ऊपर चेक कर सकते हैं ये रहा निफ्टी, यह एग्जैक्ट अपने 12,400 से फॉल करते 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 कितना आ गया 7,400 तक। आप देख पा रहे हैं। अगर मैं आप लोगों को चलिए डेट दिखा देता हूं, आप सबसे पहले ये वाली यहां पर डेट पे फोकस करेगा, इस साइड डेट पे फोकस करेगा। ठीक है, निफ्टी का जो टॉप है क्या डेट है, ट्वेंटियथ फेब 2020। अगर मैं यहां पर बात करता हूं, अब आप डॉलर इंडेक्स की सॉरी रुपी की देखिए, रुपी का जो डेट है दैट इज 20 फेब 2020। क्या यहीं से बढ़ना स्टार्ट हुआ है? एग्जैक्ट यहीं से बढ़ना स्टार्ट हुआ और जब यहां से फॉल आया, यू कैन चेक एग्जैक्ट ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मार्च से फॉल आया रुपी में, मतलब एप्रिशिएट करा। आप देख सकते हैं कि उसी टाइम हमारा जो इंडेक्स था वो बढ़ना स्टार्ट कर गया। तो बिल्कुल कोरिलेटेड है, मतलब इनवर्सली कोरिलेटेड है। अगर ये हम लोग देखते हैं कि जो इंडियन रुपी है अगर वो इंक्रीज करता है, मतलब डेप्रिशिएट करता है, अगर आप लोगों को मैं डेफिनेटली समझ रहा हूँ, थोड़े बहुत लोगों को कंफ्यूज हो रहे होंगे कि जब मैं इंक्रीज बोल रहा हूं तो डेप्रिशिएट क्यों बोल रहा हूं। जब भी 70 रुपीज से ऊपर बढ़ता है, यानी कि 71, 72, 73, तो हम लोग डिप्रिशिएट बोलते हैं। जब भी 70 से नीचे आता है 69, 68, तो हम लोग एप्रिशिएट बोलते हैं। तो कंफ्यूज मत होइएगा, अभी ये इंक्रीज कर रहा है तो इसलिए मैं इसे डेप्रिशिएट बोल रहा हूं। तो हमने क्या बात करी, जब भी हमारी इंडियन रुपी डिप्रिशिएट करती है तो प्लस हम लोग क्या देखते हैं, जो हमारा निफ्टी है वो भी फॉल करता है। जब हमारी करेंसी अप्रिशिएट करती है तो इन, जो हमारा इंडेक्स है वो भी ऊपर की तरफ मूवमेंट करता है। क्या कंसेप्ट क्लियर हुआ? चैट बॉक्स पे या कमेंट सेक्शन पे हमें जरूर बताएगा और वीडियो को एक बार पॉज कर दीजिए और लाइक बटन जरूर दबा दीजिएगा, क्योंकि बहुत मेहनत के साथ आप लोगों के सामने ये कंटेंट मैं प्रेजेंट कर रहा था। तो चलिए अब कंपेयर करते हैं इंडिया विक्स को और निफ्टी को। जब इंडिया विक्स बढ़ना स्टार्ट हुआ था तो निफ्टी में क्या हुआ था? तो इंडियन रुपी को हटा के जरा इंडिया विक्स को ले आए। जब मैं इंडिया विक्स को लेकर आया तो यहां पर भी आप बिल्कुल सिमिलैरिटी के साथ देख सकते हैं। सी वॉच दिस, ठीक है, लेट मी शो यू. ये है India VIX, this is India VIX. जब इंडिया विक्स ट्वेंटी रुपीज से एट्टी रुपीज तक पहुंचा, यानी कि राइज करा, इंक्रीज करा, तो एग्जैक्ट हम लोगों ने फॉल देखा, ठीक है। अब हम लोगों ने निफ्टी पे फॉल कब से देखना स्टार्ट करा था? हम लोगों ने देखना स्टार्ट करा था फ्रॉम ट्वेंटी फोर्थ फेब से। और ये इंडिया विक्स कब से बढ़ना स्टार्ट करा है? नीचे देखो, ट्वेंटी फोर्थ फेब से। क्या कंसेप्ट क्लियर हुआ? ये भी एक इन्वर्सली रिलेटेड है। जब इंडिया विक्स इंक्रीज कर रहा है तो हम लोग देख रहे हैं कि जो निफ्टी है वो डिक्रीज कर रहा है। Are you understanding my point? जब बीस रुपए से ये बढ़ना स्टार्ट करा, अस्सी रुपए पहुंच गया, तो हमारी मार्केट भी आधी हो गई थी। आप देख रहे हो? तो अब आप आगे देखो, आगे क्या हो रहा है, ये देख लियो, ये ब्लू कलर के जोन पे फोकस रखना, ठीक है। इस ब्लू कलर के जोन को ब्रेक करा था इंडिया विक्स ने अराउंड जुलाई में, जुलाई 2020 पे। आगे बढ़े, जुलाई 2020 सर्च करते हैं। यस, uh, ये है। अब आप एक चीज देखेगा, ठीक है, यहां पे निफ्टी एक शार्पली तरीके से इंक्रीज करा, जब हम लोगों ने देखा इस रेंज के नीचे चला गया था इंडिया विक्स, ठीक है। प्लीज बहुत ध्यान से देखना इस चीज को जो मैं आपको बता रहा हूं। इंडिया विक्स जब इस जोन के नीचे जाना स्टार्ट कर गया था, हमारी market higher highs higher lows बनाना स्टार्ट कर गई थी, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। अब आगे देखते हैं आगे क्या हुआ। इस रेंज के अंदर ये कब तक रहा, इस रेंज के ऊपर गया ही नहीं है। सी, इस रेंज के ऊपर आज के दिन ब्रेकआउट दे दिया। आज के दिन मार्केट को देखें क्या कर रही है आज के दिन मार्केट, आप खुद ही देख सकते हैं कितना बड़ा सेल ऑफ देखने को मिला है मार्केट पे। Are you seeing this? ठीक है, ये देखिए जब एक ग्रीन कलर की ये मूवमेंट हमें देखने को मिली है तो आपको यहां कर्सर पे देख सकते हैं कितना शार्प फॉल हमें देखने को मिला। तो आप कंसेप्ट समझ गए हैं ना कि सारी चीजें इन्वर्सली रिलेटेड है। क्रूड ऑयल के प्राइसेस इंक्रीज कर रहे हैं, हमारी मार्केट गिर रही है। हमारा इंडिया विक्स इंक्रीज कर रहा है, हमारी मार्केट गिर रही है। हमारी इंडियन रुपीस डिप्रिशिएट कर रही है तो हमारी मार्केट गिर रही है। आप जब भी देखेंगे हमारी मार्केट पे एक सेल ऑफ स्टार्ट हो रहा है। सो आई थिंक मैंने आप लोगों के सारे पॉइंट्स को कवर करवाया होगा और मैंने आप लोगों को फ्यूचर का भी बता दिया होगा कि मार्केट अगर इसी तरीके से खराब होती रहे, अगर इसी तरीके से इंडिया विक्स बढ़ते रहा, अब आप लोगों का काम क्या है, आपको भी होमवर्क करना है गाइज। सबसे पहले एक वॉच लिस्ट ऐड करिए, एक वॉच लिस्ट को क्रिएट करिए। उस वॉच लिस्ट के अंदर क्या क्या ऐड करना है मैं बताता हूं आपको। सबसे पहली चीज ऐड करनी है यूएस का टेन ईयर बॉन्ड यील्ड, उसका सिंबल क्या है मैं बताता हूं, us10y डालिएगा, us10y, आपको यूएस टेन ईयर का बॉन्ड यील्ड मिल जाएगा। ऐड करिएगा इंडिया का टेन ईयर का बॉन्ड यील्ड, in10y आपको मिल जाएगा। उसके बाद इंडिया विक्स को ऐड करिए, उसके बाद यूएसडी आईएनआर को ऐड करिए, उसके बाद DXY को ऐड करिए यानी कि डॉलर इंडेक्स को, ठीक है। उसके बाद निफ्टी को ऐड करिए, फिर बैंक निफ्टी और सेंसेक्स को ऐड करिए, उसके बाद सारी कंट्रीज के इंडेक्सेस को ऐड करिए जो कि डाउ जोन्स हो गया, निकई हो गया, नैस्डैक हो गया, एस एन पी हो गया, हैंगसेंग हो गया, ठीक है। अब आपको मैंने बता दिया क्या चीज इंक्रीज करे तो मार्केट को शॉर्ट करना है, क्या चीज डिक्रीज करे तो मार्केट को लॉन्ग जाना है। तो यहां पर अपने कंसेप्ट्स को फुलफिल करिए, अगली बार आपको ये वीडियो देखने की जरूरत ना पड़े एंड कोई और वीडियोस भी देखने की जरूरत ना पड़े जब भी हम बात करें कि मार्केट में सेल ऑफ क्यों आ रहा है। तो आई होप मैंने आपके सारे डाउट्स को क्लियर कर दिया होगा। सो, इसी के साथ अगर आप इस वीडियो पे टेन थाउजेंड लाइक्स लेकर आते हैं सो डेफिनेटली मैं ऐसी और वीडियोस इंटरेस्टिंग लेकर आते रहूंगा। अगर कुछ फ्यूचर में चेंजेस होते हैं तो वो भी वीडियोस मैं आपके सामने शेयर जरूर करूंगा। तो आई होप कि वीडियोस बहुत लोगों तक पहुंचे, शेयर करते रहिएगा इस वीडियो को। आई होप देखिएगा लंबी हो चुकी है वीडियो बट सारे डाउट्स क्लियर करे होंगे मैंने आप लोगों के। तो चलिए thank you all very much, मैं मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।